Ethyl methyl ketone का अभी हम नाम लिखना सीखेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। यहाँ पे दोस्तों बहुत आसान तरीके से हम स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं। देखिए यहाँ पे एथ का मतलब क्या होता है दोस्तों, आपके दो कार्बन, मैथ का मतलब क्या है आपका एक कार्बन। ये टेबल याद करो, ठीक है, मैथ एथ। तो मतलब यहाँ पे कुल मिला के कितने कार्बन हो गए, तीन कार्बन हो गए। और आपका इसके साथ क्या आ रहा है, कीटोन आ रहा है। मतलब क्या है कीटोन, कीटोन क्या होता है, R C double bond O R होता है। तो यहाँ पे आर यानी आपका ये वाला एथिल, आर यानी ये वाला मैथिल, तो इसके बीच में आपका क्या आएगा, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ आएगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे हम कार्बन की बात करते हैं तो कितनी वैलेंसी होती है कार्बन की, चार, इन चार बॉन्ड बनाता है तो तीन हाइड्रोजन आ जाएगा, इसमें दो हाइड्रोजन आ जाएंगे। देखो वन प्लस थ्री कितना फोर, वन टू प्लस टू कितना फोर, वन टू थ्री फोर, इस पर भी आपके तीन हाइड्रोजन आ जाएंगे। आईपीसी नाम लिखने के लिए हम क्या करते हैं, नंबरिंग वन टू थ्री फोर। अब देखिए यहाँ पे फोर कार्बन है, फोर कार्बन को हम क्या कहते हैं, ब्यूट। कार्बन कार्बन के बीच देखो क्या है, सिंगल बॉन्ड, इसके लिए ए एन ई शब्द आएगा। कीटोन के लिए ऑन आएगा, लेकिन जब ये इसके साथ जुड़ेगा तो इसका ई गायब हो जाएगा, यानी ब्यूटेन कौन से नंबर पे कीटोन, टू पे, टू ऑन। तो ये इसका आपका आईपीसी नाम बन जाता है, या इसको आप क्या कहते हैं, ब्यूटेन ऑन भी कहते हैं, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों आप नीचे कमेंट कर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, यह ज़रूरी बात है। ब्यूटेन टू ऑन, और इसको आप ऐसे सिंपल शब्दों में ये भी कह सकते हैं ब्यूटेन ऑन।